बॉनि बुट के कई फिल्में इन दिनों सिनेमा घर में रिलीज हो रही है वहीं कई फिल्मों के बनने का भी ऐलान किया गया है इसी बीच सलमान खान और शेहनाज गिल की फिल्म कभी ईद कभी दिवाली खास चरचाओ में है इस फिल्म में सलमान खान के साथ उनके बहनोई आयूश शर्मा और जहीर इकबाल भी हिस्सा थे लेकिन अब खबर आ रही है कि आयूश शर्मा और जहीर इकबाल को इस फिल्म से निकाला जा चुका है इसके पीछे उनके किसी प्रजेक्ट को लेकर मतभेद की वज़ा बताई जा रही है रिपोर्ट की माने तो फिल्म कभी इत कभी दिवाली की शूटिंग सुरू हो गई थी आयूश शर्मा फिल्म के कई सीन शूट कर चुके थे लेकिन बताया जा रहा है कि अब उन्होंने इस फिल्म से अपना किरारा कर लिया है इसके पीछे SKF के मुद्दे को बड़ी वज़ा बताया जा रहा है वही इस मुद्दे पर बात बढ़ने के बाद उन्होंने फिल्म से निकलने का फैसला लिया आपको बता दे कि आयूश शर्मा और सलमान खान अच्छी खासी बॉंडिन शेयर करते हैं आयूश शर्मा सलमान खान के बहन और पिता खान के पती हैं दोनों को आखरी बार फिल्म अंतिम दे फाइनल टूथ में देखा गया था वहीं हाली में आयूश शर्मा ने इद की पार्टी भी रखी थी जिसमें सलमान खान की मौजूदगी देखी गई आपका इस इस्टोरी पर क्या कहना है कॉमेंट करना में जरूर बताए बॉलिबुड और एंटर्टेन्मेंट ये खबरोगे देख्ते रहे है एबीवी एंटर्टेन्मेंट